नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं Paytm HDFC bank credit card के बारे में। ये कार्ड कैसे आप Pre Booking कर सकते हैं, कितना सिबिल चाहिए, कहां कहां इस कार्ड को यूज कर सकते हैं, इस कार्ड को क्या क्या आप इससे बेनिफिट ले सकते हैं और ये कार्ड कहां से अप्लाई होगा, आपको ज्वाइनिंग बोनस 1000 रुपये कैसे मिलेंगे, पूरा डिटेल्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो मेरी आपसे विनती है कि आप इस वीडियो को स्किप न करके शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना और मुझे लाइक के सपोर्ट करना। चलिए बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, ये जो Paytm HDFC bank credit card है ये सबको नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको पेटीएम के ऐप में आप ओपन करोगे तो वहीं से आपको नोटिफिकेशन आएगा और आपको Pre Booking करना पड़ेगा। जैसे आप Pre Booking करते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट जैसे कि आपका जो है पैन कार्ड नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका डिटेल्स जो है वहाँ पे आपसे मांगी जाएगी और वहीं से आपका अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद जो है इसमें आपका वीडियो KYC और ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके आपसे इस्तेमाल किए जाएंगे वेरिफिकेशन के लिए, अगर आप इसके लिए जैसे कि बैंक अगर आपको देना चाहता है तो। बट यहाँ पे सवाल आ चुका है कि ये जो कार्ड है सबको क्यों नहीं मिलेगा। कारण ये है कि अभी ये जो कार्ड आया है ओनली जैसे कि आपने देखा होगा कोई फिल्म आती है तो पहले उसके लिए बुकिंग करना पड़ता है, कुछ ऐसी फिल्में आती हैं तो एक कार्ड कुछ अलग टाइप का है। ये जैसे कि कोई ऐसा पर्सन है जो सर्च करके खुद से अप्लाई कर ले और ले ले, तो ऐसा अभी इसमें नहीं है। आने वाले टाइम में ये इसमें पूरा पूरा व्यवस्था और डिटेल्स आ सकता है। तो अभी आपको Pre Booking करना ही पड़ेगा और काफ़ी लोग के पेटीएम ऐप में शो भी कर रहा है। अब ये जो कार्ड है इसमें ऐसा क्या बात है कि लोग लेने के लिए एकदम पागल हो चुके हैं, लोग सोच रहे हैं कि मैं इसको ले ही लूँगा। देखिए ये जो कार्ड है, एक तो इसमें पेटीएम और HDFC bank दोनों का इसमें पार्टनरशिप है। इसका जो लैंडिंग पार्टनर है HDFC bank है और इसे प्रमोट किया जा रहा है पेटीएम के थ्रू। तो आपको पता है कि HDFC bank को काफ़ी लोग पसंद करते हैं। HDFC bank अपने आप में एक नंबर 1 बैंक कहा जाता है। तो इसकी वजह से ये जो कार्ड है लोग ये सोच रहे हैं कि दोनों लोग का बेनिफिट इसमें है। पेटीएम पे हम शॉपिंग करेंगे, बिल पेमेंट रिचार्ज करेंगे, ऐप के पैसा बैंक में लेंगे। तो आप ये चीज़ें अपने दिमाग से निकाल देना। जो आपके लिए अदर बैंक के कार्ड के रूल्स है वही इसमें रूल्स है। फर्क इतना है कि इस कार्ड में आपको कुछ बोनस और कुछ आपको जैसे कि बेनिफिट अलग है, वही रिवार्ड पॉइंट चक्कर, कैशबैक का चक्कर है। बाकी ये मत सोचो कि HDFC bank का जो अलग कार्ड से रिगालिया कार्ड हो गया, मिलेनिया कार्ड हो गया, उनसे ये बेटर निकल के आता है, तो ये आप मत सोचना।
जब भी आएगा तो उन लोगों से नीचे ही आएगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। अब यहाँ पे सवाल आज का, जिनके पास पहले से HDFC bank card है, क्या उसे अप्लाई इसे कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट आपका <clears throat> जो रिकॉर्ड है वो अच्छा होना चाहिए, तभी बैंक आपको देगा। अब यहाँ पे सवाल आया कि इस कार्ड को कहाँ कहाँ हम यूज करेंगे। इस कार्ड को आप जो है ये वीज़ा कार्ड है, आप इसे इंटरनेशनल या इंडिया में कहीं भी आप इसे पेट्रोल फ्यूल हर जगह यूज कर सकते हैं, शॉपिंग, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, कहीं ऐसा नहीं आप इसे यूज ना कर सकते हैं। ओनली अगर आप ज्वेलरी या आप जैसे कि और इस जो आप नहीं कर सकते हैं, ओनली दो जगह पे। बाकी आप ज्वेलरी परचेस कर सकते हैं, बट आपको वन टाइम पेमेंट करना होगा, इसके लिए EMI में कन्वर्ट नहीं होता है। अब ये जो कार्ड आया है इसमें बताया गया कि वन टाइम में कार्ड रिसीव हुआ, आपको ज्वाइनिंग बोनस 1000 मिल जाएगा। तो ये जो बोनस है ये आपको मिलेगा, ये बातें बिल्कुल सत्य है। बट पेटीएम का ये जो कार्ड है आप इसे ले सकते हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये कार्ड नहीं मिल रहा है तो आप इसे अप्लाई करके फालतू का सिविल में इंक्वायरी मत डलवाइए, इससे आपकी सिविल ख़राब हो जाएगी। ये मत सोचो कि ये कार्ड काफ़ी अच्छा है, बैंक के पुराने कार्ड बेकार हैं, ऐसा कभी मत सोचना। देखिए आप इतना बात समझ लीजिए कि आज अपने आप में ये ज़्यादा अच्छा है, लोग इसके पीछे भाग रहे हैं, कल कोई और कार्ड आएगा, पेटीएम से कोई और बैंक जो है पार्टनरशिप करेगा। आपको पता है SBI ने किया, सिटी बैंक ने किया, ये सब लोग कर ही रहे हैं। कोई और बैंक आ जाएगा करने के लिए तो क्या पता उसका डिमांड हो जाएगा। तो ये मत सोचो कि ये कार्ड काफ़ी हद तक अच्छा है, मैं इसी के पीछे जाऊंगा और कार्ड बेकार है। तो क्रेडिट कार्ड अगर नाम दिया है क्रेडिट कार्ड, तो भाई क्रेडिट कार्ड ही वो रहेगा और उसका जो भी फीस है, ओवरड्यू चार्ज है, वो भी सेम रहेगा। ओनली नाम बदल लेने से उसके सिस्टम और उसके रूल्स चेंज नहीं हो जाएंगे, ये बातें याद रखना। तो अगर आपका रिकॉर्ड काफ़ी हद तक अच्छा है, अगर आप चाहते हैं तो ट्राई कर सकते हैं, पेटीएम के ऐप से सारा काम होगा और ये कार्ड सबको नहीं मिलेगा। आप इसको बिना वजह का ट्राई ना करें, आपके सिविल पे इम्पेक्ट पड़ सकता है। अगर आप चाहते हैं तो बैंक वाले कार्ड ट्राई करें, आपको शायद मिल जाए। तो काफ़ी लोग इसके बारे में तरह तरह के अफवाहें फैला रहे हैं। सच्चाई ये है कि मैं बैंक वाले जो कार्ड हैं उससे ये बेटर नहीं है। विश्वास कीजिए, आप यूज करेंगे खुद ही आपको मालूम पड़ जाएगा क्या इसमें है। मैंने आपको काफ़ी वीडियो में बताया था कि चाहे कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड हो, ओनली उसमें 2 से 3 डिफरेंस होते हैं। पहला रिवार्ड पॉइंट चक्कर, दूसरा कैशबैक का चक्कर, तीसरा ज्वाइनिंग फीस। बाकी सारे कार्ड के जो रूल्स, नियम, overdue charge, penalty charge, GST, सारे काम सेम होते हैं। यकीन मानिए मेरे पास सभी बैंक कार्ड हैं, इसलिए मैं आपको अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ। वीडियो कैसा लगा लाइक करना, तो मैं शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।